गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, आज हम पढ़ेंगे wind. इसको लिखा है सुब्रमण्य भारती ने तमिल लैंग्वेज में और इसको ट्रांसलेट किया है ए के रामानुजन ने इंग्लिश लैंग्वेज में। ओके, चलिए जानते हैं पोएट के बारे में। Chinnaswamy Subramania Bharati also known as Bharathiyar, यानी कि उनको भारतीयार के नाम से भी जाना जाता है, was a Tamil writer. Tamil writer थे, पोएट थे, जर्नलिस्ट पत्रकार थे, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट यानी कि भारत, भारत की आज़ादी के कार्यकर्ता थे, अ सोशल रिफॉर्मर सामाजिक सुधारक थे, एंड अ पॉलीग्लॉट। पॉलीग्लॉट होता है अनेक भाषाओं के जानने वाले, यानी कि उनको बहुत सारी भाषाएं आती थीं। He is also known as Mahakavi Bharati, यानी कि महाकवि भारती के नाम से भी उनको जाना जाता है। His notable works are Panchali Sapatham, Pappa Pattu, Kannan Pattu, Kuyil Pattu, यानी कि ये सारे तमिल वर्क्स हैं जो कि उन्होंने लिखे हैं। Introduction of the poem. In this poem the poet talks to the wind. इस पोएम में जो पोएट है वो हवा से बात कर रहा है। The power of wind has been described. इसमें हवा की जो पावर है, शक्ति है, उसको बताया गया है, उसका वर्णन किया गया है। And the poet says that, और जो पोएट है वो कहता है that wind, wind is destructive, जो हवा है वो विनाशकारी है। डिस्ट्रक्टिव मतलब विनाशकारी है। He links the destructive power of the wind, यानी कि वो किसको जोड़ता है, जो हवा की जो विनाशकारी शक्ति है वो किसको जोड़ता है, to the adversity. As adversities मतलब जीवन में आने वाली जो मुसीबतें हैं उसके साथ उसका लिंक करता है, उससे जोड़ता है। एंड सेज, और कहता है दैट द वीक पीपल, जो कमज़ोर लोग हैं, गिव अप, गिव अप मतलब हार मान लेते हैं, but strong people face the problem, लेकिन जो बहादुर लोग होते हैं वो मुसीबतों का सामना करते हैं, एंड बिकम स्ट्रॉन्गर, और, और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं मुसीबतों का सामना करने के बाद। The poem gives an important message, ये जो पोएम है एक बहुत महत्वपूर्ण संदेश देती है, that we should be mentally tough, कि हमें मानसिक रूप से मजबूत होना चाहिए, एंड फिजिकली स्ट्रॉन्ग, और शरीर, शारीरिक रूप से भी हमें स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, इन ऑर्डर टू सर्वाइव, ताकि हम सर्वाइव कर सकें, ज़िंदा रह सकें, द हार्डशिप ऑफ लाइफ, यानी कि ज़िंदगी मुसीबतों का सामना हम आसानी से कर पाएँ। We must make this destructive forces, हमें इन विनाशकारी शक्तियों को अपना our friend यानी कि अपना दोस्त बना लेना चाहिए, with our strength and determination, अपनी ताकत से और अपने दृढ़ निश्चय से, यानी कि ये जो फोर्सेस हैं इसको हमें अपना दोस्त बना लेना चाहिए। Theme, The poem depicts the utterly enormous power of wind, यानी कि जो पोएम है ये जो wind की विशाल शक्ति है उसकी, उसको, उसके बारे में बताती है, उसको दर्शाती है। In the world and how it has a potential, और ये बताती है कि wind में यानी कि हवा में किस तरह की पोटेंशियल क्षमता है of being both a destroyer, यानी कि ये विनाशक का भी काम करती है एंड क्रिएटर, और क्रिएटर का भी काम करती है। क्रिएटर मतलब बनाने वाला, ये दोनों काम करती है, इसके पास दोनों क्षमताएँ हैं। द वीक एंड फ्रेजाइल, जो कमज़ोर हैं, जो नाजुक लोग हैं, can not withstand its fury, यानी कि विद स्टैंड यानी कि सामना नहीं कर सकते इट्स फ्यूरी यानी कि इसके गुस्से का, यानी कि जो कमज़ोर लोग हैं वो इसके गुस्से का सामना नहीं कर सकते। While the strong can use it to their advantages, जबकि जो बहादुर लोग हैं वो अपने लाभ के लिए इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, इस wind को यूज़ कर सकते हैं। The same is true of the adversities of life, और यही बात सच साबित होती है कि इसमें हमारी जीवन में जो मुसीबतें आती हैं ये बात उसमें भी लागू होती है। Those who are weak easily break down, जो कमज़ोर लोग होते हैं वो टूट जाते हैं बहुत जल्दी। And those who are strong, और जो लोग स्ट्रॉन्ग होते हैं टेक देम एज चैलेंजेस, यानी कि जो चुनौतियाँ हैं उनको चुनौतियों के रूप में स्वीकार करते हैं, यानी कि उनके जीवन में जो मुसीबतें आई हैं उनको चुनौती की तरह वो स्वीकार करते हैं। एंड कम आउट स्ट्रॉन्गर, और, और भी बहुत ज़्यादा मजबूत बन जाते हैं वो उन चुनौतियों का सामना करने के बाद। Message, the poem carries the message, यानी कि जो पोएम है ये हमें ये संदेश देती है, one must develop mental toughness, यानी कि हमें मानसिक रूप से भी मजबूत होना चाहिए, एंड फिजिकल स्ट्रेंथ, और हमें अपनी शारीरिक क्षमता को शारीरिक शारीरिक रूप से भी हमें मजबूत होना चाहिए, यानी कि ये दोनों क्षमताएँ हमें डेवलप विकसित करनी चाहिए अपने अंदर in order to survive the hardships of life, ताकि हम ज़िंदगी की आने वाली जो मुसीबतें हैं, ज़िंदगी में हमारे आने वाली जो मुसीबतें हैं, हम उनका सामना कर पाएँ। Summary, the first part of the poem describes the action of the wind, यानी कि जो कविता का जो पहला भाग है वो क्या वर्णन करता है इसमें, एक्शन ऑफ द wind, यानी कि जो wind जो काम करती है, जो एक्शन है उसके बारे में बताता है, यानी कि wind क्या क्या करती है। The poet asks the wind to come softly, poet हवा से कहता है कि भाई धीरे चलो, धीरे आओ। He requests the wind not to break the shutters, वो विनती करता है wind से कि भाई ब्रेक द शटर्स यानी कि दरवाजे ऑफ द विंडो, यानी कि खिड़की के दरवाजे मत तोड़ो। Not to scatter the papers, और स्कैटर मतलब बिखेरना, यानी कि कागज़ों को मत बिखेरो। And throw down, throw down मतलब फेंकना, the books from the shelf, shelf से किताबों को मत फेंको। But the wind throws the book, लेकिन जो हवा है वो किताबों को फेंकती है। एंड टीयर्स द पेजेस, और कागज़ों को फाड़ देती है।
The poet says that the wind makes a mockery. तो पोएट कहता है जो हवा है वो मजाक उड़ाती है, मोकरी ऑफ वीकलिंग्स यानी कि कमज़ोर लोगों का मजाक उड़ाती है। It brings down frail houses, और ये गिरा देती है फ्रेल हाउस यानी कि जो कमज़ोर मकान है उनको गिरा देती है। क्रम्बलिंग डोर्स, क्रम्बलिंग यानी कि जो पहले से कमज़ोर हैं दरवाजे उनको वो गिरा देती है। राफ्टर्स यानी कि लकड़ी के जो बड़े बड़े बीम्स होते हैं जिसके ऊपर जो छत है वो सपोर्ट से टिकी होती है उसको गिरा देती है। And even weak hearts, even weak hearts मतलब जो कि कमज़ोर दिल हैं, कमज़ोर जो लोग हैं उनके जो कमज़ोर दिल हैं उनको भी वो क्रश कर देती है, कुचल देती है। इट क्रशेज एवरीथिंग, ये हर चीज़ को कुचल देती है। दैट इज़ वीक, जो कि कमज़ोर है। The poet advises us to be strong, तो पोएट हमें क्या एडवाइस दे रहा है कि हमें स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। Only then can we save our self, तभी हम अपने आप को बचा सकते हैं। फ्रॉम द wind, हवा से। We should build strong home, तो वो क्या करें हमसे, हमें मजबूत घर बनाने चाहिए। विद फर्म डोर्स यानी कि मजबूत दरवाज़ों के साथ। Our bodies and heart should also, यानी कि हमारा जो शरीर है, हमारा जो दिल है, शुड ऑल्सो बी स्ट्रॉन्ग, वो भी मजबूत होना चाहिए। The wind blows out the weak fires, blows out मतलब बुझा देती है। जो कमज़ोर फायर्स होते हैं ना, फॉर एग्जांपल जैसे मोमबत्ती है, हम एक ही फूक से मोमबत्ती को बुझा देते हैं, यानी कि जो कमज़ोर फायर्स होते हैं वो एक ही एक ही दम बुझा देती है। But makes the strong fires roar and flourish, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग फायर्स होते हैं ना, जहाँ पे बड़े लेवल पर आग लगी होती है, क्या है, हवा चलने से वो आग में गर्जन पैदा होती है और, और वो आग फैलती रहती है, यानी कि बढ़ती फूलती रहती है। जैसे कि आपको मैं एग्जांपल बताऊं, ऑस्ट्रेलिया में अभी आपने खबर सुनी होगी, ऑस्ट्रेलिया के जंगल में आग लग गई, अमेज़न के जंगलों में आग लग गई, ठीक है। तो एक बड़े एरिया में वहाँ पर जितनी तेज़ी से हवा चली उतनी तेज़ी से वो आग फैल फैलती गई। Okay, thus the poem conveys the idea, इस तरह से जो पोएम है वो ये संदेश देती है that nobody cares for the weak, यानी कि किसी को कमज़ोर व्यक्ति की कोई परवाह नहीं है, यानी कि कोई भी कमज़ोर व्यक्ति की परवाह नहीं कर सक करता। Even the wind is on the side of the strong people, यहाँ तक कि जो हवा भी है वो किन लोगों की तरफ है, जो मजबूत लोग हैं, जो बहादुर लोग हैं। We must make our self strong, हमें अपने आप को मजबूत बनाना चाहिए, टू बिकम सक्सेसफुल, ताकि हम कामयाब हो जाएं, सक्सेसफुल हो जाएं, and overcome the challenges in life, और हम हमारे जीवन में जो चैलेंजेस हैं, जो चुनौतियां हैं, उनसे हम पार पा सकें, यानी कि उन पर हम जीत हासिल कर सकें। Okay, wind. चलिए अब हम हाँ, अब हम स्टार्ट करेंगे अपनी poem. Wind. The wind blows strongly, यानी कि जो wind है बहुत तेज़ी से चलती है and causes a lot of destruction, और कॉज मतलब कारण बनती है, लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन बहुत बड़े विनाश का कारण बनती है। How can we make friends with it, अब हम इससे दोस्ती कैसे कर सकते हैं, तो चलिए पढ़ते हैं। wind कम सॉफ्टली, हवा धीरे से आओ, यानी कि हवा धीरे से चलो। Don't break the shutters of the windows, भाई खिड़कियों के जो दरवाजे हैं वो मत तोड़ो। डोंट स्कैटर, मत फैलाओ द पेपर्स, यानी कि कागज़ों को मत फैलाओ। डोंट थ्रो डाउन, मत फेंको the books on the shelf, यानी कि शेल्फ के ऊपर जो बुक्स रखी हुई हैं उनको मत फेंको। देयर, देखो, लुक व्हाट यू डिड, देखो तुमने क्या कर दिया। You threw threw all down, तुमने सबको नीचे फेंक दिया। You tore the pages of the books, देखो तुमने किताब के जो पेज हैं टोर मतलब फाड़ दिए। You brought rain again, देखो तुम फिर बारिश लेकर आई। You are very clever, तुम तो बड़ी चालाक हो। At poking fun at weaklings, यानी कि कमज़ोर लोगों का मजाक उड़ाने में तुम तो बड़ी चालाक हो। फ्रेल, फ्रेल मतलब कमज़ोर। क्रम्बलिंग हाउसेज यानी कि जो ढहते हुए घर हैं, जो पहले से कमज़ोर हैं। फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेज घर, क्रम्बलिंग डोर्स है ना, कमज़ोर दरवाजे, क्रम्बलिंग राफ्टर्स गिरते हुए जो राफ्टर्स हैं, राफ्टर्स मतलब लकड़ी के बड़े बड़े जो बीम्स होते हैं, ठीक है ना, जो सपोर्ट करते हैं लकड़ी के घरों को। अब देखो ये जो पोएम है बहुत पुराने टाइम में लिखी गई है, यानी कि 1921 से पहले। इसका मतलब वहाँ पर उस टाइम पे लोगों के घर कमज़ोर हुआ करते थे और खपरैले हुआ करते थे, यानी कि जो बल्लियाँ टाइप होती ना लकड़ी की, वो हुआ करती थी और बीम से उनको सपोर्ट दिया जाता था, ठीक है, तो उन्हें राफ्टर्स बोलते हैं। क्रम्बलिंग वुड है ना, कमज़ोर लकड़ी, क्रम्बलिंग बॉडीज़, अब बॉडीज़ यहाँ पे मतलब इंसान, जो क्रम्बलिंग इंसान है, जो कमज़ोर इंसान है। क्रम्बलिंग लाइफ है ना, कमज़ोर ज़िंदगियाँ, क्रम्बलिंग हार्ट्स कमज़ोर दिल, यानी कि ये सारी जो चीज़ें हमने डिस्कस की, हवा इन इनके साथ क्या करती है, द wind गॉड. अब देखो wind को क्या कह दिया पोएट ने, जो wind गॉड है क्या है, विनोज, विनोज मतलब छटनी कर देता है, अलग कर देता है, एंड क्रशेज और कुचल देता है देम ऑल, इन सबको। यानी कि हमने ऊपर जो भी चीज़ें डिस्कस की तो wind गॉड क्या करता है, इनको अलग कर देता है और इनको कुचल देता है, ख़त्म कर देता है। जैसे मैं आपको ये एग्जांपल मैं दिखाऊं, ये वाली, अब इसको देखो ध्यान से, ये जो विनो कर रही है, ये जो लेडीज़ है, अब देखो ये जो कमज़ोर है इसको बोलते हैं शेफ, ठीक है ना, शेफ बोलते हैं, हस्क बोलते हैं, ये जो भूसा है, यानी कि हवा चलने से ये बिल्कुल अलग हो जाता है और ये जो गेहूं के जो दाने हैं, ग्रेन हैं, ये बिल्कुल अलग हो जाते हैं। इसका मतलब क्या है, ये जो हस्क है ये तो कमज़ोर लोग हैं, ये उस किसका प्रतीक है? ये जो कमज़ोर लोग हैं, ठीक है ना, ये तो उड़ गए, ख़त्म हो गए, उसने क्रश कर दिया। अब ये जो ग्रेन है वो अपनी जगह जमा हुआ है, यानी कि ये स्ट्रॉन्ग लोग हैं, ठीक है, ये स्ट्रॉन्ग लोग के बारे में बता रही है, यानी कि जो wind गॉड है, ठीक है ना, वो कमज़ोर लोगों को अलग कर देता है और स्ट्रॉन्ग लोगों को अलग कर देता है, ठीक है, यानी कि कमज़ोर लोगों को वो क्रश कर देता है और स्ट्रॉन्ग लोग और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। Okay, the wind god winnows and crushes them all, यानी कि उनको छटाई कर देता है और सबको कुचल देता है। He won't do what you tell him, यानी कि जो wind गॉड है वो ऐसा नहीं करेगा जैसे कि तुम उसे करने के लिए कहते हो, यानी कि वो तुम्हारी बात नहीं मानेगा। सो, इसलिए क्या करो, कम आओ, लेट्स बिल्ड स्ट्रॉन्ग होम्स, आओ हम मजबूत घर बनाते हैं। Let's join the doors firmly, चलो हम जो दरवाजे हैं उनको मजबूती से जोड़ते हैं, लिंक करते हैं। Practice to firm the body, चलो अभ्यास करते हैं अपनी शरीर को मजबूत बनाने का, यानी कि अपने शरीर को मजबूत बनाने की हम प्रैक्टिस करते हैं। मेक द हार्ट स्टेडफास्ट, चलो अपने दिल को मजबूत बनाएं, यानी कि हमारा जो स्टेडफास्ट का मतलब जो विचलित ना हो, हमारा मन विचलित ना हो मुसीबतों के सामने, हम अपना दिल को इतना स्ट्रांग बनाएं। डू दिस, ऐसा करो, and the wind will be friends with us, तो जो हवा है वो हमारी दोस्त बन जाएगी। द wind ब्लोज आउट, जो हवा है वो बुझा देती है वीक फायर्स, जो कमज़ोर जहाँ पर फायर्स हैं, आग लगी होती है, उनको बुझा देती है। जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया ना मोमबत्ती का, हम एक ही फूंक में उसको बुझा देते हैं, ठीक है ना। इस तरह जो wind है वो बुझा देती है कमज़ोर फायर्स को। He makes strong fires roar and flourish, और वो जो मजबूत यानी कि जो बड़े पैमाने पर जो फायर्स होते हैं, बल्कि वो क्या करती है, वो और गरजते हैं, एंड फ्लरिश, और बढ़ते फूलते रहते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल दिया आपको ऑस्ट्रेलिया के जंगलों की, अमेज़न के जंगलों की example. Okay, his friendship is friendship is good, यानी कि उसकी जो फ्रेंडशिप है, यानी कि हवा की जो फ्रेंडशिप है वो अच्छी है। We praise him every day, हम हर रोज़ उसकी तारीफ़ करते हैं, है ना, प्रेज यानी कि उसकी तारीफ़ करते हैं। डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, वर्ड्स हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए, आ, ये वर्ड्स आपने कॉपीज़ में लिखने हैं, इसलिए फटाफट हम इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। देखो सॉफ्टली, स्लोली, धीरे से, शटर्स मतलब डोर्स, स्कैटर मतलब फैलाना, शेल्फ मतलब मेंटल पीस जो बुक शेल्फ होता है, टोर टू कट पार्ट है ना, दो हिस्सों में बांटना, पोकिंग फन, लाफिंग एंड मतलब हंसना किसी के ऊपर, वीकलिंग्स मतलब कमज़ोर, फ्री फ्रेल मतलब कमज़ोर, वीक, फ्रेजाइल मतलब नाजुक, राफ्टर अ वुडन बीम लकड़ी का एक थम, क्रम्बलिंग यानी कि ब्रेकिंग अप यानी कि टूटता हुआ, विनो मतलब टू सेपरेट अलग कर देना, टू ब्लो शेफ यानी कि जैसे अभी मैंने एग्जांपल दी ना लेडीज़ की, वो शेफ को अलग करती है, है ना, जॉइंट यानी कि जोड़ना, लिंक, ब्लो आउट, एक्सटिंग्विश यानी कि बुझाना, रोर एंड फ्लरिश, ठीक है ना, रिसाउंड एंड थ्राइव यानी कि बहुत बढ़ना फूलना और गर्जन पैदा करना, स्टेडफास्ट अनमूव यानी कि अपनी जगह से ना हिलना, यानी कि स्ट्रॉन्ग रहना, फर्म मेक स्ट्रॉन्ग, है ना। Literary डिवाइसेस हम डिवाइस अब हम डिस्कस करेंगे। Rhyme scheme, the poem is written in free verse. जो पोएम है वो फ्री वर्स में लिखी है, इसका मतलब क्या है, there is no rhyme scheme in the poem, यानी कि पोएम में कोई राइम स्कीम नहीं है, फ्री वर्स में कोई राइम स्कीम नहीं होती। अनेफ्रा, देखो इसके लिए सबसे पहले जो मैंने वीडियो डाउनलोड किया है फिगर्स ऑफ स्पीच, आप उसको अच्छी तरह से उसको स्टडी करना पड़ेगा। जिस स्टूडेंट ने, जिन स्टूडेंट ने उसको स्टडी कर लिया उनको ये चीज़ आसानी से और भी अच्छे से समझ में आ जाएंगी। इसलिए पहले आपने वो वाला वीडियो देखना है और फिर इसको ये डिस्कस करना है, ठीक है ना, ये वाली देखनी है वीडियो। सेम वर्ड और phrase is repeated at the beginning of successive lines, यानी कि जो जब सेम वर्ड या फिर जो फ्रेज है यानी कि शब्द समूह उसको रिपीट किया जाता है लाइन की शुरुआत में, ये हमें एग्जाम्पल से ईजिली समझ में आ जाएगा। Don't break the shutters of the window, अब देखो यहाँ पर क्या है, डोंट शुरू में आ रहा है लाइन के, डोंट ये भी आ रहा है डोंट, ठीक है ना, तो ये क्या है, एनेफ्रा बोलते हैं इसको, ठीक है ना। एक से वर्ड्स रिपीट हो रहे हैं, ठीक है ना, लाइंस की शुरुआत में, तो क्या हो गया, ये एनेफ्रा हो गया। क्लियर। एक और एग्जांपल से समझते हैं। देखो एक और एग्जांपल है हमारे पास, यू टोर, ये पूरी लाइन है, ठीक है ना, you brought, ठीक है, यू आर वेरी, यानी कि यू यू यू, ये हो गया हमारा एनेफ्रा, ठीक है, एक से वर्ड्स का हम यूज़ कर रहे हैं। क्लियर। पर्सोनिफिकेशन, मानवीयकरण, सिंपल सी बात है, जब हम किसी चीज़ को, बेजान चीज़ को हम इंसानों वाली क्वालिटी दे देते हैं, ठीक है, जैसे wind हैज़ बीन पर्सोनिफाइड, इसका मानवीयकरण किया गया है। When poet says you are, यानी कि जब हम you are, तुम हो, ठीक है ना, ये तो हम इंसानों के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन पोइट यहाँ पर wind के लिए यूज़ किए कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, वो wind को मानवीयकरण कर दिया उसने, पर्सोनिफाई कर दिया। He is referring to the wind, wind को रेफर कर रहा है। रेपिटेशन मतलब दोहराना किसी चीज़ का। Crumbling is repeated many times to lay emphasis, यानी कि क्रम्बलिंग को बार बार रिपीट किया गया है, ठीक है ना, ताकि एम्फेसिस, जोर देने के लिए। The poet wants to convey that wind crushes everything that is weak. Poet के कहने का मतलब यह है जो हवा है वो हर चीज़ को कुचल देती है जो कि कमज़ोर है। ओके, अपोस्ट्रॉफी, देखो apostrophe it is a form of personification, ये पर्सोनिफिकेशन की तरह ही होता है, in which thing personified is addressed as if it were a person, यानी कि जो इसमें चीज़ें होती हैं इनको ऐसे ट्रीट किया जाता है यानी कि हम किसी, जैसे किसी व्यक्ति को बुला रहे हैं। जैसे एग्जांपल, जैसे फर्स्ट लाइन है आपकी पोएम की, wind कम स्लोली, हमने पोइट क्या कर रहा है, ओ हवा, ओ wind, धीरे आ, धीरे चल, यानी कि wind का वो आह्वान कर रहा है, wind को एड्रेस कर रहा है, ये इसको बोलते हैं हम अपोस्ट्रॉफी, ठीक है ना। ये थोड़ा सा डिफरेंस है, पर्सोनिफिकेशन अलग है, ठीक है, और जब हम wind को यानी कि किसी बेजान चीज़ को एज ए पर्सन ट्रीट करते हैं, उसका आह्वान करते हैं, उसको कहकर कुछ बुलाते हैं wind, ठीक है। इसको हम बोलते हैं अपोस्ट्रॉफी। सिंबॉलिज्म, ठीक है ना, प्रतीक जिसे बोलते हैं। It means that the thing refers to some other thing, यानी कि एक चीज़ किसी दूसरी चीज़ को रिफर कर रही है, किसी दूसरी चीज़ के बारे में बता रही है। Wind is a symbol. अब इस कविता में क्या है, जो हवा है एक प्रतीक है, सिंबल है। It refers to the challenge, यानी कि जो wind है वो किसका प्रतीक है, चैलेंजेस, चुनौतियों का प्रतीक है, एंड एडवर्सिटीज़ और मुसीबतों का प्रतीक है जो हमारी लाइफ में आती हैं। और एग्जाम्पल्स हम देखते हैं, wind अ नोटी चाइल्ड। अब जो wind है एक शरारती बच्चे का भी प्रतीक है। हमने देखा ना कि वो पेज फाड़ देती है। अब पेज फाड़ने का काम क्या, वो तो नोटी बच्चे का काम है ना, या फिर टोटो का काम है वो तो, एडवेंचर्स ऑफ टोटो में आपने पढ़ा होगा, वो तो उस बंदर का काम है, यानी इस एक या किसी नोटी चाइल्ड का काम है, ठीक है ना। तो wind को किसका प्रतीक बना दिया, नोटी चाइल्ड का। wind जेस्टर यानी कि किसका प्रतीक बना दिया, एक मजाक उड़ाने वाले का, जो कि स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, एक ऐसा व्यक्ति जो कि बलवान है, स्ट्रॉन्ग है, और वो मजाक उड़ा रहा है, ठीक है ना, कमज़ोर लोगों का। तो wind किसका प्रतीक है, एक बलवान व्यक्ति का। वीक फायर्स, वीक फायर्स का मतलब यहाँ पे कमज़ोर लोग, यानी कि जो वीक फायर्स किस, किसका प्रतीक है, कमज़ोर लोगों का प्रतीक है। स्ट्रॉन्ग फायर्स स्ट्रॉन्ग लोगों का प्रतीक है, people with strong will power. Wind winnowers, यानी कि wind किस चीज़ का प्रतीक है यहाँ पर, विनोवर का भी काम कर रहा है। विनोवर मैंने आपको बताया जो छटाई कर देता है, जो अलग कर देता है, हु सॉर्ट्स थिंग, जो चीज़ों को अलग करता है, ठीक है, ये भी उसका विनोवर का प्रतीक है। एलिट्रेशन, एलिट्रेशन बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है ना, जो कॉन्सोनेंट साउंड हैं, ठीक है ना, वो रिपीट होती हैं, ठीक है ना। अब ये कंसेक्यूटिव भी हो सकती हैं, लगातार भी हो सकती हैं, या फिर एक दो वर्ड्स छोड़कर भी आ सकती हैं। एग्जाम्पल से हम क्लियर करते हैं इसको। Strong fires roar and flourish, देखो fires F sound, flourish F sound, तो रेपिटेशन ऑफ एफ साउंड, ठीक है ना, फ साउंड हो गया। एलिट्रेशन, wind गॉड विनोज, डब्ल्यू है और डब्ल्यू विनोज, डब्ल्यू साउंड रिपीट हो रही है यहाँ पर, ठीक है, ये हो गया एलिट्रेशन। वोंट do what, यानी कि डब्ल्यू और डब्ल्यू, ये डब्ल्यू साउंड फिर हमारी रिपीट हो रही है, okay, W sound, sound is repeated. Metaphor, अब मेटाफर हम यूज करते हैं कंपैरिजन के लिए, तुलना के लिए, okay. You are very clever at poking fun at weaklings, तुम तो बड़ी चालाक हो, है ना, मजाक उड़ाने में कमज़ोर लोगों का। अब इसमें क्या है, जो wind है उसको सीधा पोएट क्या कह रहा है कि भाई तुम तो एक बलवान व्यक्ति हो जो कमज़ोर लोगों का मजाक उड़ाता है, यानी कि wind को सीधा क्या बोल दिया उसने, एक बलवान व्यक्ति जो किसी कमज़ोर का मजाक उड़ाता है, ठीक है।
और एग्जाम्पल देखो, you tore the pages of the books. अब wind को क्या कह दिया, here the action of the wind has been described as a mischievous act of a naughty child. मतलब wind को क्या कह दिया, नोटी चाइल्ड बता दिया कि भाई तुम तो नोटी चाइल्ड हो, तुम पेजेस को फाड़ रहे हो, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है ना। डायरेक्ट उसका कंपैरिजन एक नोटी चाइल्ड से कर दिया। Okay, the whole poem is a metaphor, it urges humanity to stand against all adversity. यानी कि अगर देखा जाए तो पूरी पोएम ही मेटाफर है। क्यों? ये जो wind है, wind किसके बारे में बताती है? चुनौतियों के बारे में। wind को सीधा उसने क्या कह दिया, चुनौतियां बोल दिया, ठीक है ना। और जो ह्यूमैनिटी है, जो इंसानियत है, और इंसानियत को सीधा उसने क्या कहा कि भाई इसका सामना करो चुनौतियों का, ठीक है। तो पूरी पोएम ही मेटाफर है। कॉन्सोनेंस क्या होता है? लाइंस के बीच में जो हमारी कॉन्सोनेंट साउंड है वो रिपीट होती है। उसको एग्जांपल से समझते हैं हम। रेन, देखो अन एन साउंड है, अगेन अन साउंड है, ठीक है ना, ये हो गया। हार्ट, ये जो ट साउंड है, स्टेडफास्ट, ये ट साउंड है, ठीक है, ये हो गया हमारा consonance. Okay, question answers. What are the things the wind does in the first stanza, यानी कि पहले स्टैंजा में वो कौन सी चीज़ें जो हवा करती है। Wind, when the wind blows violently, जब हवा तेज़ी से चलती है, it destroys, destroys everything, ये हर चीज़ को बर्बाद कर देती है। It breaks the shutters of the windows, ये खिड़की के दरवाजे तोड़ देती है। स्कैटर्स द पेपर्स, पेपर्स को बिखेर देती है। Throws the books down from the shelves, यानी कि किताबों को शेल्फ से गिरा देती है। टीयर्स देयर पेजेस, उनके पेजेस फाड़ देती है। And brings along a lot of rain, और बहुत सारी बारिश अपने साथ लेकर आती है। What does the poet say the wind god winnows, यानी कि पोएट wind गॉड के बारे में क्या कहता है कि वो किस चीज़ की छटनी करता है, किस चीज़ को अलग करता है। The wind god winnows means that nature sifts the weak. Wind god winnows से उसका मतलब है कि जो कुदरत है सिफ्ट्स मतलब अलग कर देती है। The weak things from the strong ones, यानी कि कम, कमज़ोर चीज़ों को स्ट्रॉन्ग चीज़ों से जो कुदरत है अलग कर देती है। Everything that is weak is tossed by, हर चीज़ जो कि कमज़ोर है वो टॉस्ड बाय उछाल दी जाती है, बाय द पावरफुल wind, उस शक्तिशाली हवा के द्वारा उछाल दी जाती है। एंड गेट्स डिस्ट्रॉयड, और उन सबको बर्बाद कर दिया जाता है। Just like the winnower separates the grains, ठीक इसी तरह जैसे विनोअर पछोड़ने वाला क्या करता है, ग्रेन ऑफ वीट यानी कि अनाज के जो दाने हैं उनको अलग कर देता है फ्रॉम शेफ, शेफ मतलब हस्क, मतलब जो भूसा है उसको अलग कर देता है। सिमिलरली इसी तरह से the wind god separates the weak from the strong, जो wind गॉड है कमज़ोरों को स्ट्रॉन्ग लोगों से अलग कर देता है।
What should we do to make friends with the wind? हमें क्या करना चाहिए कि जो wind है हमारी दोस्त बन जाए। We must make ourselves strong to face the violent wind, यानी कि हमें अपने आप को मजबूत करना पड़ेगा। किसका सामना करने के लिए? वायलेंट wind का सामना करने के लिए हमें अपने आप को मजबूत करना पड़ेगा। When we will be strong, जब हम मजबूत हो जाएंगे, the wind will not harm us, तो वो हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। इंस्टेड, बल्कि it will become a friend, बल्कि ये हमारी दोस्त बन जाएगी, and help us to grow and flourish, और हमें बढ़ने, बढ़ने फूलने में और आगे बढ़ने में हमारी मदद करेगी। What do the last four lines of the poem mean to you? यानी कि पोएम की जो लास्ट फोर लाइंस हैं उससे आपका क्या मतलब है? The last four lines of the poem carry an important message, यानी कि जो आखिरी चार लाइन है पोएम की वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश हमें देती हैं। That the strong people emerge stronger, यानी कि जो बहादुर लोग हैं इमर्ज उभरते हैं, स्ट्रॉन्गर और भी स्ट्रॉन्ग होकर, एंड विक्ट्रियस और विजेता बनकर, in the face of adversities, जब वो चुनौतियों का सामना करते हैं। We must make ourselves strong like burning fire, हमें अपने आप को मजबूत बनाना चाहिए, जैसे एक बर्निंग फायर होता है ना, एक जलती हुई बहुत बड़ी सी आग, विच ग्रोज एंड फ्लरिशेज, जो बढ़ती जाती है और बढ़ती फूलती जाती है, इन द वायलेंट wind, ठीक है, किसमें, जब हवा तेज़ चलती है तो वो आग और भी ज़्यादा भड़कती रहती है और भी ज़्यादा फैलती रहती है। We also prosper in face of challenges, यानी कि उसके क्या कहने का मतलब है, हम भी समृद्ध होते हैं, हम भी आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना, चुनौतियों में, ठीक है ना, जब हम चुनौती का सामना करते हैं तब हम भी, हमारा भी विकास होता है, हम भी आगे बढ़ते हैं। Value points, we should be strong in mind and body, हमें मानसिक और शारीरिक रूप से स्ट्रांग होना चाहिए। The wind indicate the difficulties and challenges that we face in our life, यानी कि wind किसके बारे में बता रही है, चुनौतियों के बारे में बता रही है जिसको हम अपनी लाइफ में फेस करते हैं। We should face our problems boldly and stay firm in difficult situations, हमें अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं बहुत साहस के साथ, ठीक है ना, उनका सामना करना चाहिए, stay firm in difficult situation, और हमें अडिग रहना चाहिए, स्टे फर्म, ठीक है ना, हमें हिलना नहीं चाहिए अपनी जगह से इन डिफिकल्ट सिचुएशन, मुसीबत की घड़ी में। Unless we fight our hardships, जब तक हम मुसीबत का सामना नहीं करेंगे, we can not expect success, हम सक्सेस यानी कि हम सक्सेस की उम्मीद नहीं रख सकते, ठीक है, यानी कि हम सफलता की उम्मीद कर ही नहीं सकते जब तक हम अपनी मुसीबतों से, हमें हमारे जीवन में आने वाली मुसीबतों से जब तक हम उनका सामना ना करें, उनसे ना लड़ें, हम सफलता की आशा कर नहीं सकते। Okay, I hope you understand, um, and please hit the like button, and of course you can subscribe it so that you can get the, uh, next notification of my video. ठीक है, इसको सब्सक्राइब करना और इसको लाइक कर लेना, और इसमें जो क्वेश्चन आंसर है उसको आपने लिखना है। अब देखो पोएम के अलावा, ठीक है, पोएम के अलावा आपने सारी चीज़ें अपनी नोटबुक में लिखनी है। Okay, thank you so much, have a nice time.